Hey guys, welcome back to my channel. My name is Rinki Sharma. तो आज मैं बताने जा रही हूँ आपको ज़ीरे के फ़ायदे। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ, अगर आप मोटापे से परेशान हैं या आपको कब्ज हो रही है या फिर आपको गैस की दिक्कत होती है, एसिडिटी से परेशान है, तो मैं आपको एक अच्छा घरेलू नुस्खा बताने जा रही हूँ जो आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं। ये है जीरा, जो आपको हर घर में मिलेगा, मसालों में हर घर में मिलता है। तो इसके फ़ायदे मैं आज आपको बताने वाली हूँ। अगर आप मोटापे से परेशान हैं तो आपको ये एक गिलास पानी में एक चम्मच जीरा लेके भिगाना है और उसको मॉर्निंग में लुक वार्म करके उसको पीना है।
दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जीरे की तासीर गर्म होती है, तो कई लोगों को गर्म तासीर की चीज़ें झेलती नहीं हैं। तो आपको क्या करना है, रात को पानी में भिगा कर उसे रखेंगे और सुबह उठकर लेंगे तो उसकी तासीर ठंडी हो जाती है। सबसे पहले मैं बता दूं कि जो नई माँ होती हैं, मतलब कि जिनकी अभी-अभी डिलीवरी हुई है, तो उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। गर्म पानी से अगर वो जीरा लेती हैं तो बच्चे के लिए दूध ज़्यादा बनता है, ब्रेस्ट मिल्क एक्स्ट्रा हो जाती है। शुरुआत में ब्रेस्ट मिल्क अच्छा नहीं आता है तो उसमें आपको फ़ायदा मिलेगा। सेकंड चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर आप खाली पेट मॉर्निंग में ये पानी लेते हैं, जीरे से भीगा हुआ पानी लेते हैं, तो आपको गैस नहीं बनेगी और आपका वेट भी कम होगा। और तीसरी चीज़ है, कब्ज भी नहीं बनेगी आपको। दोस्तों, अगर आप मोटापा कम करने के लिए पानी ले रहे हैं तो थोड़ी सी इसमें अजवाइन भी रात में भिगा दें और मेथी के दाने कुछ डाल दें, तो मॉर्निंग में अलग ही टेस्ट आएगा इसका। और हल्का सा नमक डाल सकते हैं। और ध्यान रहे दोस्तों, अगर आप मोटापा कम करने के लिए कोई भी चीज़ ले रहे हैं तो हल्का गुनगुना पानी से ही लेंगे, वरना आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। अगर आप गुनगुना पानी करके चीज़ कोई भी टेक्निक अपनाएंगे तो आपको जल्दी फ़ायदा मिलेगा।